जहिन साथियों स्वागत है आप सभी का आपके अपने पड़िवार मैद सुग्रू मनीश में दोस्तों मैं हूं इमके एक्सपर्ट और आज क्लास नहीं हुआ आप लोग का और आप लोग को जो कुछ विडियो नहीं दे पाया आज इसके पीछे का सबसे बड़ा डिजन यह था कि आप लोग को दिख रहा होगा यह पीछे बैग्ग्राउंड में यह जो बोड है आज नया बोड हम इसमें लगवाए हैं जो वाइट बोड था उसको चेंज करके यहां पर ग्रीन बोड लगवाए हैं फिर आप लोग का कमेंट कि बस वाइट बोड को चेंज करके ग्रीन बोड अभी हम लगवाए हैं और प्रावलम यह हो रहा था कि वाइट बोड पर जब लिखते थे तो आप लोग को प्रावलम हो जाता था दिखता नहीं था अब तब चमकता था सायद आब इस बोड पर बेहतर तरीके से दिखेग हम आपको कुछ लिखर भी दिखाते हैं जैसे मालने यहाँ पर लिखे मैट अभी आपको बिल्कुल असपश्ट दिख रहा होगा ठेक है तो आप कोई दिक्कत नहीं होगा आप लोग को बिल्कुल आसानी से यह सब कुछ दिखेगा दिखे हाँ और वीडियो अभी जो आप कटिन था जिसमें जो कॉंसलिंग हुआ था मैथमेटिक्स के लिए क्लास 12 वाले बच्चों का उसमें यह मतलब कहा गया था कि 90 परसेंट कोश्टन यानि 90 प्रतिशत कोश्टन 90 प्रतिशत अबजेक्टिव कोश्टन 90 प्रतिशत अबजेक्टिव कोश्टन जो होगा आपका यह 90 प्रतिशत अबजेक्टिव कोश्टन वो सिर्फ और सिर्फ फार्मूला बेस्ट होगे यानि वो formula पर अधारित होगा 90% जो objective question आप से पूछा जाएगा वो formula पर अधारित होगा तो ठीक है और ये केशी सिनासर के द्वारा मतलब ये बताया गया था वो भी वही counselor थे तो उन्होंने इस बात की जानकाड़ी दी है कि 90% question जो है formula based होगा यानि totally formula पर अधारित होगा तो हम आपको पहले से भी ये बाते कहते आ रहे हैं ठीक है शुरू से ही हम आपको बताते आ रहे हैं कि आपको सिर्फ और सिर्फ formula पर धियान रखना है और कई वीडियो में हमने इस बात की जानकाड़ी दी है कि आपको 80-90% question जो है सिर्फ और सिर्फ formula पर पूछा जाता है यानि direct formula बेश्ट होता है ठीक है और यहां कुछ clear भी आपको दिख रहा होगा कुछ clear होकर भी आया है तो कहीं न कहीं आपके जहन में यह चल रहा होगा कि आप क्या करें तो आप बच्चे हुए 7-8 दिन में हम लोग सिर्फ उसी question को target करने वाले हैं जो आप लोग का कल से बढ़िवाने वाला है उसमें हम लोग सिर्फ उसी question को target करेंगे जो सिर्फ formula प्रेश्ट होगा यानि बच्चे हुए 7-8 दिन में यदि आपने इस से पहले कुछ नहीं देखा कोई बात नहीं है लेकिन बच्चे हुए 7-8 दिन का जो त्यारी हम लोग का होगा उसमें हमने वैसे question को चुना है वैसे question को collect किया है जो question सीधे formula बिस्ट है और आपके direct body exam में पूछने की संभ अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो को देख लिए concept बगर आपको पहले बता दिया गया है अब जो बचे हुए दीन है उस बचे हुए दीन में हम लोग बहतर से बहतर जो है question को देखने वाले हैं और खासकर इस पर थोरा सा ज़्यादा ध्यान रखना है कि 90% question आपके formula ब class नहीं लेकर आपाए है उसके पीछे सबसे बरा डिजन यही है और पुरे दीन का आज पुरे दीन हमको लग गया ये board खडीद कर लाए हाजी पुड़ गया हाजी पुड़ से वहाँ से खडीदे फिर यहाँ लाए फिर इसको मतलब थियार करने में थोरा सबक तो लग गया ज्यादा ठीक है जिसके विज़ा से काम नहीं हो पाए खर कोई बात नहीं है आप पीछे वाले वीडियो को रिभीजन कर लीजे एक बाद ठीक है कल से हम लोग एक धमाकेदार सुरुआत करने वाले है और मज़दार तरीके से देखेंगे एकदम सीधे board में लरने वाला question